हालो फ्रेंट्स आज के वीडियो में आपको यह बतानेजारों कि कैसे आप अपने यूपे स्पीकर की साउंड की प्रॉलम गोपकोज़ सकते हूं कह पती है, यहांद पिर पे आपको टाप कर लेते हैं लग को Самहेीं के महाले切न की सीड़ 했ती है हो जाएगा restart करने से यह होता है कि हमारे फोन के Android system में अगर कोई problem आती तो problem जा सॉल हो जाती फोन को restart करने से ठीक है अब दोस्तों अगला काम यह करना है कि आपको अपने mobile phone का इसे आपको open करना है और यहां पर अगर आपका mobile phone silent mode बे अगर अक्टिवेट है तो mobile phone को silent mode से हटा के रखना है ठीक है और अगर आपके mobile phone का bluetooth अगर किसी भी दूसरे device के साथ connected होगा तो इससे आपके phone के speaker में से sound के वाद नहीं आती तो इन्हें आपको तभी चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे बाकी समय बंद करके रखना है ठीक है अगला काम यह करना है कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहां पे लिखावा दिखाई देता है उससे टैप करके अपने phone का software अपडेट कर लेना है जिससे आपके phone के speaker की sound की problem solve हो जाएगी अगला काम यह करना है कि आपको अपने mobile phone का speaker में थोड़ी बहुत धूल मटी चिप सकता है तो इसलिए ध्यान रखना है हलके आतों साफ करना है ठीक है अब दोस्तों यहां पर आपको अगला प्रोसेस यह करना है कि आपको अपने mobile phone को reset करना है जब मेरे बताय हुए पिछले process कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको phone को reset करना है अदर्वाइस नहीं कर इससे आपको mobile phone reset हो जाएगा और आपके phone के speaker की sound की problem solve हो जाएगी लेकिन आपको phone को reset करने से बहले दो बात होगा आपको ध्यान रखना है पहली बात आपको यह ध्यान रखना है आपके phone में जितना भी data है सारा का सारा data आप किसी दूसरे mobile phone में transfer कर लिजे या उसका backup ले ल जाएगी अगर मेरे बताय हुए सारे process करने के बाद भी आपके problem solve नहीं होती है तो आपको करना क्या है देखिए आपके mobile phone का service center है वहाँ पर आपको चले जाना अपना phone वहाँ पर दिखा देना है ऐसा मैं इसलिए हो सकता है आपके phone के hardware में कोई दिक्कत होगी जिसके इस वीडियो में जितने भी solution बताए है वह mobile phone के software के जरिये बताए है ठीक है